इस वीडियो में जानेंगे कैंसर से संबंधित ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर के अध्ययन को क्या कहा जाता है? A oncology, B cardiology, C neurology, D haematology. तो इसका आंसर हो जाएगा option number A oncology. Cancer के अध्ययन को ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। कार्डियोलॉजी हृदय के अध्ययन को कहा जाता है। न्यूरोलॉजी ब्रेन के अध्ययन को कहा जाता है और हेमेटोलॉजी ब्लड के अध्ययन को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? ए एक दिसंबर, बी सात नवंबर, सी चौदह नवंबर, डी पच्चीस अप्रैल। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सात नवंबर। सात नवंबर को राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे आम कैंसर का नाम बताएं जिसके कारण सबसे ज्यादा महिलाओं की मृत्यु होती है। ए स्तन cancer, B ovarian cancer, C rectal cancer, D vaginal cancer. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी स्तन कैंसर। दुनिया में महिलाओं को मारने वाला सबसे आम कैंसर है स्तन कैंसर। दुनिया में तीन सबसे आम कैंसर हैं जिसकी वजह से महिलाओं की मृत्यु होती है। फर्स्ट स्तन कैंसर, सेकेंड फेफड़े का कैंसर, थर्ड पेट का कैंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे आम कैंसर का नाम बताएं जिससे पुरुषों की मृत्यु होती है। ए फेफड़े का cancer, B breast cancer, C uterus cancer, D कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फेफड़े का कैंसर। फेफड़े का कैंसर सबसे आम प्रकार का कैंसर है जिससे पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा मेल की मृत्यु होती है। ब्रेस्ट कैंसर और यूट्रस कैंसर ये फीमेल में होने वाला कैंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस कैंसर का नाम बताएं जो अस्थि मज्जा में होता है और रक्त कोशिकाओं का निर्माण करता है। A sarcoma, B myeloma, C lymphoma, D leukaemia. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी ल्यूकेमिया।
अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में होने वाला कैंसर है ल्यूकेमिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस पहली बार कब मनाया गया? ए उन्नीस सौ पंचानवे में, बी 2014 में, सी उपर्युक्त दोनों, डी कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2014 में। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस पहली बार कब मनाया गया? तो वो मनाया गया 2014 ईस्वी में। और उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में पहली बार पल्स पोलियो अभियान की शुरुआत की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार के सबसे आम प्रकार है? A chemotherapy, B surgery, C विकिरण चिकित्सा, डी उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। कीमोथेरेपी, सर्जरी और विकिरण चिकित्सा ये सभी कैंसर के उपचार का प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस कैंसर का नाम बताएं जिसे द साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है। ए पेट का cancer, B liver cancer, C lungs cancer, D brain cancer. तो इसका आंसर हो जाएगा option number B liver cancer. Liver cancer the silent killer के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? ए चार फरवरी, बी एक दिसंबर, सी चौदह नवंबर, डी पच्चीस अप्रैल। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चार फरवरी। चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है और पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कैंसर का प्रकार नहीं है? A carcinoma, B leukaemia, C sarcoma, D hepatitis. तो इसका आंसर हो जाएगा option number D hepatitis. Hepatitis cancer का प्रकार नहीं है। बाकी कार्सिनोमा, ल्यूकेमिया और सरकोमा ये सभी कैंसर का प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कैंसर है? ए संक्रामक रोग, बी असंक्रामक रोग, सी जन्मजात रोग, डी अनुवांशिक रोग। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी असंक्रामक रोग। कैंसर एक असंक्रामक रोग है। ऑप्शन ए है संक्रामक रोग, तो संक्रामक रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है।
और असंक्रामक रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैलता है। और ऑप्शन सी है जन्मजात रोग, तो ये रोग जन्म से ही होता है। और ऑप्शन डी है अनुवांशिक रोग, तो ये एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में जाता है। संक्रामक रोग के अंतर्गत हैजा, मलेरिया, हेपेटाइटिस इत्यादि आता है। असंक्रामक रोग के अंतर्गत कैंसर, हाइपरटेंशन इत्यादि आता है। जन्मजात रोग के अंतर्गत क्लेफ्ट लिप, स्पाइना बाइफिडा इत्यादि आता है। और अनुवांशिक रोग के अंतर्गत हीमोफीलिया और वर्णांधता इत्यादि आता है। ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करें। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.